अगर आप हमारे चैनल पर नए है या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर ले जिससे हमारे आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन्स आप तक पहुँच सके चलिए अब हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते है प्रसाद जी की रचनाव में जीवन का विशाल शेत्र समाहित हुआ है प्रेमा नुभूती, सौंदर्य दर्शन, देश प्रेम, रहस्या नुभूती, प्रकरती चित्रन और धर्म आदी विविद विश्यों को आकर्शक ढंग से साहित्ते प्रेमियों के सामने प्रस्तुत किया है ये सभी विशे प्रसाद जी की साहित्तिक चारूता को बढ़ाते है प्रसाद जी के काव्य साहित्य में प्राचीन भारते संस्रेती की गरिमा और भव्यता बड़े प्रभावशाले डंग से प्रस्तुत होई है प्रसाद जी का साहित्य जीवन की कोमलता, माधुर्य, शक्ति और ओज का साहित्य माना जाता है इनके काववे में छायावाद की सभी विशेष्टाएं देखी जा सकती है इनके साहित्ते की प्रमुक विशेष्टाएं निमलिखित है पहला है प्रेमा नुभूती का काववे प्रेमा नुभूती प्रसाद जी के काववे की प्रमुक विशेष्टा है प्रसात का कावे मानवता के समगर उत्थान और चेतना का प्रतिनिधी है उसमें मानव कल्यान के स्वर है उनका प्रेम, मानव, प्रक्रती तथा इश्वर से जुड़ा हुआ है उनके कावे में जगा जगा मानविय सौंदर्य देखा जा सकता है कवी ने कामायनी में श्रद्धा के आशरीरी रूप सौंदर्य का वर्णन करके अनायास ही मन में प्रेमा नुबूती को पैदा किया है वह अत्यधिक सुंदर बन पड़ा है प्रसाद जी के साहित्ते की दूसरी विशेष्टा है गौरव में अतीत का वर्णन जैशंकर प्रसाद का संपून साहित्ते अपने देश के गौरव में अतीत को समेटने में लगा दिखाई दिया उन्होंने पार्सी रंगमंच की परंपरा को आस्विकार करते हुए आपने आव इसमर्णिय नाटकों के माध्यम से भारत के गौरव पून अतीत को सामने लाकर रख दिया उनके नाटक सकंदगुप्त चंदगुप्त आदी ने स्वर्णिम अतीत को सामने रख कर मानो एक सोय हुए देश को जगाने की प्रेणा दी उनके नाटकों में देश प्रेम का स्वर अत्यंत दर्शनिय है और इन नाटकों में गौरव में अतीत को स्पष्ट करते हुए कई सुन्दर और प्रसिद गीत भी मिलते हैं प्रसाद की साहित्तिक की तीसरी विशेष्टा है राष्ट्रे प्रेम राष्ट्रे प्रेम को प्रसाद जी ने अपने साहिते में सरवत्र जगा दी है अपने राष्ट्रे प्रेम और देश के प्रति सम्मान को प्रसाद जी ने विभिन कविताओं नाटकों कहानियों के प्रसंगों के माध्यम से अभिव्यक्त किया है उनके नाटकों के विभिन पात्र देश भक्ती संबंधी भावों के पद का गान करते हुए दिखाई देते हैं प्रसाद जी ने राष्ट्रे गौरव और स्वाभिमान को अपने साहिते में सर्वत्र स्थान दिया है उनकी अनेक रचनाए राष्ट्रे प्रेम के उतकर्ष भाव को जगाने वाली है चंद्रगुप्त, सकंद्रगुप्त, अजाद्शत्रु आदी ऐसे ही नाटक हैं चंद्रगुप्त नाटक में कारनेलिया भारत के मधुमय रूप का गान करती हुई कहती है अलुन यह मधुमय देश हमारा जहां पहुँच अनजान शितिश को मिलता एक सहारा प्रसाद के साहित्ते की चौते विशेष्टा है रहसे वादी दार्ष निक्ता का बाहुल्य एक चायावादी कवी होने के कारण प्रसाद जी के कावे में रहसे वादी दार्ष निक्ता गंभीरता का बाहुल्य देखने को मिलता है कामाईनी पूरी तरह से भारते दार्ष न का परिचायक महा कावे है एडा सर्ग में बहुत ही सुन्दर दार्षनिक वर्णन है अंतिम निर्वेद, दर्शन, रहसे और आनन्द सर्ग दार्षनिक है दर्शन सर्ग में चित्रित, प्रक्ति का चित्रन किया गया है अंतिम दो सगों में भावना, कर्म और ज्ञान के तीनों लोगों का सुन्दर वर्णन है प्रसाद जी का समस्त कावे छायावादी या रहसेवादी आधार लिये हुए है कवी का रहसेवाद उस अग्याद सत्ता के प्रती भी दिखाई देता है और उससे प्रश्ण करके जवाब पाना चाता है प्रसाद के साहित्ते की पांचवे विशेषता है मानवे गुणों की उद्भावना प्रसाद जी मानवतावादी कवी थे उनके स्थलों पर उनका यह गुण राश्ट्रियता की संकुचित भाव भूमी से उपर उठकर मानव कल्यान की चर्चा करने लगते हैं उनके द्वारा रचित महा काव्वे का मायनी में श्रद्धा, मनू और इड़ा के माध्धम से मानवता के विकास की कहानी कही जा सकती है जिसके आनंद सर्ग में कवी ने वसू धैव कुटुम्ब कम के द्वारा मानवतावाद का संदेश दिया है इसी प्रकार अशोक की चिन्ता कवीता में भी कवी ने मानवता को पीडित करने वाले जुद्धों का वर्णन किया है वह मानव को विजय और पराजय से आगे सोचने की प्रेणा देता है प्रसाद के साहित्ते की छटी विशेष्टा है प्रकरती वर्णन प्रसाद जी ने अपनी कावी रचनाओं में प्रकरती के अनेक रूपों का वर्णन किया है प्रकरती उन्हें प्रतेक रूप में आलंबन, उद्विपन, आलंकरिक, मानवी करन आदी में आकर्शित करती है प्रसाद जी ने प्रकरती के मधूर रूप का वर्णन किया है और वे प्रकरतिक परदार्तों पर मानवी भावनाओं का आरोप करते हुए लिखते हैं बीती विभावरी जागरी, अंबर पनघट में डूबो रही, तारा घट उशा नागरी आगे बढ़ते हैं और प्रसाद की कावे की सात्वी विशेश्ता को देखते हैं जो है नारी वर्णन प्रसाद जी ने अपने कावे में नारी संबन्दी जो द्रिष्टी कोन व्यक्त किया है वह अद्बुद हैं इनकी नाईका भी नारी सुलब गुणों से प्रेम, त्याग, उत्सर्ग, भावुक उदार्ता से पून है ये गुण मानविय ना होकर देविये हैं जिन में प्रेम, सौंदर्रे, आदी उच्च उद्दात भावनाई व्यक्त हुई हैं नारी के इस प्रकार के उद्दात गुण प्रिथ्वी लोग की नारी में नहीं देखे जा सकते काहा माईनी की श्रद्दा इसी प्रकार की नारी है कभी ने उनके आशरीरी सौंदर्रे का जो वर्णन किया है वह अत्यदीक सुंदर बन पड़ता है प्रसाद के साहित्ते की आठवी विशेष्टा है रस योजना प्रसाद जी यस रोजना के अद्बुत हैं रस की द्रिष्टी से इनके साहित्ते में नव रसों का प्रियोग होते हुए भी करुण वश्रिंगार रस की अधिक्ता है प्रसाद जी का विरह काववे आसू तो मानू करुण रस का सागर है प्रसाद के साहित्ते की नौवी विशेष्टा है भाशा शैली प्रसाद जी की भाशा शैली पर दुरूता का आरोप लगता रहा है कि उनकी भाशा दाशनिक्ता से बोजिल है अलंकारिक्ता एवं तत्सम शवदावली का बहुले है किन्तु प्रसाद जी ने जिस प्रकार की रचनाए साहित्ते जगत को दी है उनके अनुसार वैसी अलंकारिक एवं तत्सम बहुत शवदावली युक की मांग बन जाती है उनके अनुसार विशे के अनुसार भाशा का चैन किया जाना चाहिए उन्होंने अपने साहित्ते में चायवादी कावे शैली के अनुरूप भाशा में ओज, माधुर्य और प्रसाद तीनों गुणों का समावेश किया है प्रसाद जी की अलंकारिक योजना उच्च कोटी की है उन्होंने प्रायह, अनुप्रास, उत्मा, उत्प्रेक्षा, मानवीकरन तथा विशलेशन विप्रय अलंकारों का सफल प्रयोग किया है प्रसाद जी ने भारती एवं पाश्चात्य शैलियों का प्रसंगा नुकूल प्रयोग किया है प्रसाद जी ने अपनी भाषा का श्रिंगार संस्कृत के तच्सम शवदों से किया है भावमयता इनकी भाषा शैली प्रधान विशेश्टा है प्रसाद जी का बिम्ब वप्रतीक विधान परम परागत होते हुए भी नवीन्ता लिये हुए है शैली की लाक्षनिक्ता इनकी काववे भाषा की एक अन्य विशेश्टा है इन्होंने अपना अधिकांश काववे छंद में आबद्ध किया है कुल मिलाकर इनकी भाषा सरल, सहज और प्रवा मई है भाषा शैली और शब्द विन्यास के निर्मान के लिए जितना संगर्ष प्रसाद जी को करना पड़ा उतना दूसरों को नहीं अभिनेता के कारण उनकी बहुत आलोचना की गई तो उन्होंने एक बार कहा भी था कि रंगमच नाटक के अनुकूल होना चाहिए ना कि नाटक रंगमच के अनुकूल उनका यह कतन ही नाटक की गरीमा को सिद्ध कर देता है इसी के साथ आज का हमारा टॉपिक यहीं खत्म होता है जिसमें हमने जाना जैशंकर प्रसाद के कावे की साहितिक विशेष्टाओं के बारे में अगर हमारा आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और हमारे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थाइंक यू फो वाचिंग